हेलो, इस वीडियो में हम numbervalue function के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि numbervalue function को यूज़ कैसे किया जाता है। तो हम यहाँ पे कुछ नंबर लिखेंगे। तो जब हम नंबर्स को लिखते हैं तो नंबर्स जो होते हैं ये राइट साइड में आते हैं, यहाँ पे आएंगे, और जो टेक्स्ट होता है वो लेफ़्ट साइड में आता है। तो यहाँ पे हम नंबर लिखेंगे, जैसे यहाँ पे टेन लिखा, इसके बाद यहाँ भी टेन लिखा, इसके बाद यहाँ भी टेन लिखा। ये नंबर हमने यहाँ पे लिखे। लिखने के बाद इन तीन नंबर्स का अगर हमें यहाँ पे सम चाहिए तो इनका सम यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि ये नंबर्स है। ये करके देखते हैं, यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, कौन कौन सा सम करना है, जैसे ये सम करना है, इसके बाद प्लस ये, इसके बाद ये, ये तीनों का सम यहाँ पे हमने करना है। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, ये एंटर प्रेस किया तो ये सम होके यहाँ पे आ जाएगा। कभी-कभी ये नंबर्स होते हैं ये टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं, तो यहाँ पे हम ये नंबर्स हैं इनको टेक्स्ट बनाएंगे और फिर इनका यहाँ पे सम करेंगे। ये देखो, टेक्स्ट बनाने के लिए जैसे ये सेवन से लेके यहाँ तक हमने नाइन तक ये टेक्स्ट बनाने हैं। ये जो लिखेंगे इसके बीच में ये टेक्स्ट बन जाए, तो इसको हम यहाँ पे होम टैब पे जाएंगे और नंबर ग्रुप यहाँ पे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब जो भी हम यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे जो भी लिखेंगे वो यहाँ पे टेक्स्ट बन के आ जाएगा। तो जो टेक्स्ट होता है वो हमेशा यहाँ पे राइट साइड में आता है। तो ये देखो, जैसे हमने यहाँ पे लिखा टेन, इसके बाद एंटर, तो टेन एंटर करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये ग्रीन में बन जाएगा टैब। तो इसका मतलब ये है कि ये जो नंबर हमने लिखा हुआ है ये टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया है। इसके बाद अगला नंबर लिखेंगे, ये टेन, फिर हमने एंटर प्रेस किया, ये भी यहाँ पे टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया। इसके बाद फिर टेन लिखेंगे, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। इसके बाद जब हम इनका सम करेंगे तो ये जो टेक्स्ट होते हैं इनका सम यहाँ पे नहीं आएगा। ये देखो, यहाँ पे हम फार्मूला लगाएंगे, is equal to, equal to लिखने के बाद यहाँ पे सम लिखा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद ये रेंज सेलेक्ट करेंगे जिनका हमने सम करना है। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे और बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो इन तीन नंबर्स का यहाँ पे सम होके नहीं आया, क्योंकि ये जो नंबर्स हैं ये टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गए हैं। इसके बाद इसको यहाँ पे मिटाएंगे। तो कभी-कभी क्या होता है, हमारे पास यहाँ पे जो नंबर्स होते हैं वो टेक्स्ट में चेंज हो गए होते हैं, तो उनका सम यहाँ पे नहीं आता है। तो उसको करने के लिए हम यहाँ पे numbervalue function का यूज़ करेंगे।
और numbervalue function का यूज़ करके इन टेक्स्ट वाले नंबर्स को नंबर्स में कन्वर्ट करेंगे। तो ये नंबर्स वैल्यू फंक्शन के ज़रिए ये हम यहाँ पे कर सकते हैं। इसको करने के लिए यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखेंगे, इसको हम नंबर्स में कन्वर्ट करेंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा। लिखने के बाद numbervalue फार्मूला लिखेंगे। ये देखो numbervalue यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। इसके बाद कौन सा हमने यहाँ पे नंबर में चेंज करना है तो ये चेंज करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, ये जो टेन यहाँ पे लिखा हुआ है जो कि टेक्स्ट की फॉर्म में था, तो ये यहाँ पे नंबर में चेंज हो गया। ये देखो ये लेफ्ट साइड यहाँ पे आ गया। अगले को भी हम देखेंगे तो इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये नीचे ड्रैग करेंगे। ये ड्रैग किया, ये तीनों जो टेक्स्ट की फॉर्म में थे नंबर्स, ये यहाँ पे नंबर्स में चेंज हो गए हैं। ये देखो नंबर्स में चेंज हो गए हैं। अब हम यहाँ पे इनका सम कर सकते हैं। यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे सम लिखेंगे। ये सम लिखा, सम लिखने के बाद यहाँ पे सम पे डबल क्लिक किया। इसके बाद ये रेंज सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ब्रैकेट को बंद किया। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे नंबर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं और उसके बाद इनका यहाँ पे सम कर सकते हैं। तो एक तो यहाँ पे ये मेथड है कि नंबर्स वैल्यू फंक्शन के ज़रिए हम टेक्स्ट नंबर्स को नंबर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगर नंबर्स वैल्यू फंक्शन फार्मूला के ज़रिए नहीं करना है तो हम ऐसे भी इनको चेंज कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये जो नंबर है जो कि टेक्स्ट में चेंज हो गया है, यहाँ पे हम इसको नंबर्स में यहाँ पे लाएंगे। तो इसको करने के लिए यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा। लिखने के बाद अब किस टेक्स्ट नंबर्स को हमने यहाँ पे नंबर में कन्वर्ट करना है तो उस सेल पे हम क्लिक करेंगे। तो ये जो ये नंबर्स है ये टेक्स्ट में चेंज हो गया है, यहाँ पे इसको नंबर बनाना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ए सेवन ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे प्लस ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे जीरो, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये नंबर जो टेक्स्ट में था ये यहाँ पे नंबर्स में कन्वर्ट हो गया है। इसको चेक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। ये ड्रैग किया, ये देखो यहाँ से ग्रीन ये टैब यहाँ से चला गया है। अब यहाँ पे हम फार्मूला लगाएंगे। ये देखो यहाँ पे हम लिखेंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे सम लिखेंगे। ये सम लिखा, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद इस रेंज को सिलेक्ट करेंगे, ये रेंज आ जाएगी। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये थर्टी यहाँ पे आ जाएगा।
अब हम इसकी पोजीशन, ये जो लेफ़्ट साइड में है इसको राइट साइड में करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे होम टैब के नंबर्स ग्रुप में जाएंगे और यहाँ से मोर बटन पे जाएंगे और यहाँ पे नंबर पे क्लिक करेंगे। ये देखो नंबर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये राइट साइड में आ जाएगा। डेसिमल प्लेस आ गए हैं तो इनको अगर हमने हटाना है तो इनको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नंबर्स ग्रुप में जाएंगे और यहाँ से डिक्रीज डेसिमल, ये देखो इनको हटाना है, ये हमने यहाँ से डिक्रीज डेसिमल किए। तो इस तरह से इस मेथड के ज़रिए भी हम यहाँ पे टेक्स्ट नंबर्स को यहाँ पे नंबर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगर इस मेथड से हमने इनको नंबर फॉर्मेट में चेंज नहीं करना है तो हम अगला मेथड यहाँ पे यूज़ करेंगे। ये जो नंबर्स हैं जो कि टेक्स्ट की फॉर्म में है तो इनको हम नंबर्स पहले कन्वर्ट करेंगे, इसके बाद इनका फिर यहाँ पे सम करेंगे। तो इनको नंबर में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे टेन पे क्लिक किया, मोर बटन, ये देखो यहाँ पे मोर बटन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कन्वर्ट टू नंबर। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया तो ये जो है ये नंबर में कन्वर्ट हो गया है। ये देखो लेफ्ट साइड में यहाँ पे आ गया। इसके बाद सेकंड यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ भी मोर बटन पे क्लिक करेंगे और कन्वर्ट टू नंबर यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये भी नंबर में कन्वर्ट हो गया। इसके बाद सभी को सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और सभी को हमने कन्वर्ट करना है नंबर पे, तो यहाँ पे कन्वर्ट टू नंबर। ये सभी नंबर जो कि टेक्स्ट के फॉर्मेट में थे अब सभी नंबर फॉर्मेट में चेंज हो गए हैं। अब हम इनका यहाँ पे सम कर सकते हैं। तो सम करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, सम लिखेंगे, ये सम लिखा। सम लिखने के बाद यहाँ पे सम पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे रेंज सेलेक्ट करेंगे, ये रेंज सेलेक्ट की। रेंज सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे और यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जितने भी थे नंबर्स यहाँ पे इनका सम यहाँ पे आ गया है। इसके बाद अगर हम ये डेसिमल प्लेस इसको हटाना चाहते हैं तो नंबर्स ग्रुप में जाएंगे यहाँ पे, इसके बाद ये डिक्रीज डेसिमल यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो यहाँ पे डेसिमल यहाँ से हटा दिए। तो इस वीडियो में हमने नंबर्स वैल्यू फंक्शन के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।